नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही गुड न्यूज़ है और जो गुड न्यूज़ है वो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। Atomy Colombia फ्रेंड्स स्टार्ट होने वाला है 15 अक्टूबर को। इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो कोलंबिया वेबसाइट पे स्टार्ट होने वाला है 15 अक्टूबर को इवनिंग 7 PM और 16 अक्टूबर को as per Korean time 09 hours. Okay, so Atomy Colombia registration start होगा और स्टार्ट होने के बाद Atomy की जो ओपनिंग डेट है कोलंबिया में वो अभी तक Atomy की तरफ से बताई नहीं गई है। तो अगर आपकी टीम कोलंबिया में है या आप कोलंबिया की टीम को ज्वाइन करवाना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इस न्यूज़ को स्प्रेड कीजिए दोस्तों, ताकि आपकी ग्लोबल टीम 15 अक्टूबर से कोलंबिया में स्टार्ट हो चुके हैं। ओके, सो गुड न्यूज़ है गाइज, Atomy Colombia बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है। और ऑलरेडी आपको पता है कि 46 कंट्रीज़ में Atomy ओपन हो चुकी है। 46 कंट्रीज़ में जो रजिस्ट्रेशन है वो Atomy का ओपन हो चुका है। इसके अलावा 15 कंट्री में Atomy ऑफिशियली ओपन हो चुकी है और इंडिया में अभी सोलवा कंट्री है जिसमें नवंबर में Atomy लॉन्च होने जा रही है। और इसके बाद हांगकांग, वियतनाम, टर्की और कोलंबिया में रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। बहुत ही गुड न्यूज़ है दोस्तों। अगर आपको Atomy के अंदर फास्टेस्ट इम्पीरियल मास्टर बनना है तो डेफिनेटली आपकी जो टीम है वो ग्लोबल होनी चाहिए। ओके, सो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कोलंबिया का जो वेबसाइट है उसके बारे में। और ये जो कोलंबिया की जो न्यूज़ है, कोलंबिया की जो वेबसाइट है उसके ऊपर आप जा सकते हैं और वहाँ पे चेक कर सकते हैं। दोस्तों कोलंबिया की जो वेबसाइट है Atomy dot com slash C O, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। ओके, तो ये कोलंबिया की वेबसाइट है, इस पर बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है कि 15 अक्टूबर को 2020 इवनिंग 7 PM Colombian time के अकॉर्डिंग और 16 अक्टूबर को कोरियन टाइम के हिसाब से मॉर्निंग 9 आवर्स Atomy Colombia के जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट होने वाले हैं। और ये साउथ कोरियन लैंग्वेज में है, ये भी कोरियन लैंग्वेज में है। ओके, तो आप अपनी जो इन्फॉर्मेशन है, अगर आपकी टीम कोलंबिया के अंदर है तो आप ये इन्फॉर्मेशन आप अपनी टीम को दे सकते हो और रजिस्ट्रेशन का जो डेट है उनसे आप शेयर कर सकते हो, ताकि आप एक कोलंबिया की जो टीम है, ग्लोबल टीम, आप स्टार्ट कर सकें। ओके, सो इसमें जो दोस्तों रजिस्ट्रेशन के जो स्टेप्स है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Atomy Colombia member registration guides, तो इस पर बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है कि वेबसाइट का नाम है Atomy dot com slash C O. और जैसा कि आपको पता है कि मेंबरशिप रजिस्ट्रेशन के 6 स्टेप हैं कोलंबिया की वेबसाइट के ऊपर। ओके, फर्स्ट आपको लॉगिन करना है आपकी स्पॉन्सर आईडी के साथ। सेकंड आपको एक्सेप्ट करना है terms of use agreement, like that, जो जितने भी इसके टर्म्स एंड कंडीशंस हैं वो एक्सेप्ट करनी है। थर्ड स्टेप है यहाँ पे fill in the blanks form. अब काफ़ी लोगों का क्वेश्चन है कि जो थर्ड स्टेप उसके अंदर आपका अगर कोलंबिया के अंदर मेंबर है तो उसकी क्या क्या डिटेल्स चाहिए, तो उसका नाम भरना है यहाँ पे आपको, first name, last name, okay, ID proof यहाँ पे अपलोड करना है, एड्रेस, मोबाइल नंबर, जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन है जैसा कि आप लोग रजिस्ट्रेशन कर रहे हो वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको फिलअप करना है, कॉमन इन्फॉर्मेशन। ओके, नाम, डेट ऑफ बर्थ, आपका address, pin code, mobile number, email ID, basic information है। स्टेप फोर में आपको डेजिग्नेट योर स्पॉन्सर, आपको स्पॉन्सर आईडी डालनी है वहाँ पे जहाँ पे आपको कोलंबिया की टीम प्लेस करनी है। फिफ्थ स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन डिटेल्स एक बार चेक करनी है कि जो भी आपने फिल इन द ब्लैंक्स में इंफॉर्मेशन भरी है वो सही है कि नहीं। और सिक्स स्टेप में दोस्तों यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। और वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है कि only legal aged Colombia citizen और people citizen ID can be registered. Member will be part of Atomy Colombia. Foreigners without citizenship ID can't be registered. Verification is optional. It has be it has to be done before receiving first commission. Okay, तो कोलंबिया में अभी जो भी आईडी प्लेसमेंट होगी उनका वेरिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी है कमीशन लेने से पहले, यानी कि जब वहाँ पे ऑफिशियल Atomy स्टार्ट होगा कोलंबिया के अंदर तो उससे पहले केवाईसी कंप्लीट करना पड़ेगा, जैसे इंडिया में अभी हम केवाईसी कर रहे हैं कमीशन लेने से पहले। ओके, सेकंड जो वेरिफिकेशन का इसमें बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है, input your R U T with verification code and bank account through. इसमें आपको जब Atomy Colombia में ऑफिशियली ओपन होगा तो वहाँ पे आपको बताया जाएगा, जब आपका कमीशन वहाँ पे बनेगा तो कमीशन लेने से पहले वहाँ पे आपको बैंक डिटेल्स अपलोड करनी है। ओके, जैसे इंडिया के अंदर अभी हम केवाईसी कर रहे हैं और Atomy नवंबर में स्टार्ट होने वाली है यहाँ पे, तो बैंक डिटेल्स आप जब आपका कमीशन बन जाएगा उससे पहले Atomy आपसे पूछेगी कि आप अपना बैंक डिटेल्स यहाँ पे डालिए, जो भी डिटेल्स हैं, और आपके पास पासबुक कॉपी होनी चाहिए। ठीक है, उस टाइम आपको बताया जाएगा Atomy इंडिया ऑफिशियल्स की तरफ से कि आपको जो भी बैंक डिटेल्स अपलोड करनी है वो किस प्रकार से करनी है। कमीशन लेने से पहले बैंक डिटेल्स यहाँ पे अपलोड करना बहुत ज़रूरी है, इंडिया में भी कोलंबिया में भी, हर कंट्री में सेम है इनका रूल। ओके, तो इस प्रकार से यहाँ पे R U T with verification code, ये कोलंबिया के अंदर होता है आर यू टी डॉक्यूमेंट, ये वेरिफिकेशन कोड के साथ वहाँ पे करना पड़ेगा। और बैंक अकाउंट थ्रू वेबसाइट जो दे रखी है इसमें माई ऑफिस माई अकाउंट में जाकर के सारी डिटेल्स यहाँ पे अपलोड करनी है। और उसके बाद स्टेप नंबर तीन में देखिए आप, send verification requirement to Colombia और a copy of ID R U T with verification code, bank account certificates, ये आपको सेंड करना है। फोर्थ स्टेप में verification will be taken up to two business days. Okay, दो बिजनेस डे में आपका वेरिफिकेशन वहाँ पे कंप्लीट, सॉरी दो बिजनेस डे में आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, वहाँ पे दो दिन लगेंगे। ओके, तो ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों मैंने दी है आपको, और आशा करता हूँ कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप कोलंबिया में हैं and if you want to join the smartest team of Atomy Team Warrior India, you can join and you will get our uh, contact number on the screen and description. Definitely you can join with Team Warrior. You will get full education system and training support across the whole world. Okay, thank you very much दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे टाइम टू टाइम मिलते रहे दोस्तों। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।